नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है प्राइम टीवी पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम डिबेट। मैं हूं नितिन कुमार। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव करीब है साथियों, तो ऐसे में उत्तर प्रदेश के जो राजनीतिक दल हैं और राजनीतिक दलों के साथ साथ उत्तर प्रदेश के जो बड़े नेता हैं वो अब गठबंधन और दल बदलने की जो प्रक्रिया उत्तर प्रदेश के साथ साथ अलग प्रदेशों में चुनावों के दौरान होती है, उसे अब उत्तर प्रदेश में भी बढ़ावा देने में लगातार लगे हुए हैं। बीते दिनों आपने देखा होगा कि समाजवादी पार्टी में कई सारे अलग अलग क्षेत्रों से बड़े नेता जिनका वोट बैंक भी काफी मजबूत रहा है, उन्होंने या तो अपनी पार्टी का गठबंधन BJP भारतीय जनता समाजवादी पार्टी के साथ करवा लिया या फिर वो खुद ज्वाइन हो गए समाजवादी पार्टी में। तो अब BJP के सामने समस्या खड़ी हो रही थी कि आखिर अब हम इस लड़ाई को कैसे लड़ें, क्योंकि लगातार देखने को ये मिल रहा था कि समाजवादी पार्टी की जो ताकत है वो अलग अलग पूर्वांचल हो या फिर पश्चिम हो या फिर मध्य हो, वहां पर बढ़ रही थी, क्योंकि जो नेता थे वो लगातार समाजवादी पार्टी में जुड़ रहे थे। और ऐसे में BJP के सामने समस्याएं पैदा हो रही थी कि अब हम आगे क्या करें। तो अब BJP ने भी कहीं ना कहीं इसका तोड़ निकाल लिया है। लगातार भारतीय जनता पार्टी नाराज विधायकों को, जो दूसरे दलों के हैं, नाराज नेताओं को अपने पाले में खींचने में लगी हुई है। और उसी कड़ी में आज भी BJP कार्यालय में, जो कि राजधानी लखनऊ में है, वहां पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेश अध्यक्ष, इन सब की मौजूदगी में बड़ी ज्वाइनिंग हुई। ज्वाइनिंग के साथ साथ चुनावों को लेकर भी संगठन की बैठक हुई और उस बैठक में ये निर्णय लिया गया है कि आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चुनावी यात्राएं शुरू की जाएंगी। दरअसल ये जो चुनावी यात्राएं होंगी ये उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों में जाएंगी और केंद्र सरकार के 7.5 साल और उसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार के 4.5 साल या 5 साल जो हो रहे हैं, उन पूरे समय का जो कार्यकाल के दौरान जो काम किया गया है इन दोनों ही पार्टियों की तरफ, इन दोनों ही सरकारों की तरफ से, वो जनता के बीच जाकर के जनता को बताया जाएगा कि आखिर वो कौन कौन सी प्रमुख योजनाएं रही हैं, कौन कौन सी ऐसी योजनाएं आने वाली हैं अगर वो सत्ता में आते हैं वापस, या फिर केंद्र की तरफ से लाई जाएंगी, जिनको धरातल पर ला करके जनता को उसका लाभ पहुंचाया जाएगा। ये तो बात हो गई संगठन की, जिसको लगातार मजबूत करने में BJP लगी हुई है। आज इस बैठक में कई सारे बड़े चेहरे मौजूद थे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मौजूद थे, धर्मेंद्र प्रधान मौजूद थे, लक्ष्मीकांत वाजपेयी, सुनील बंसल, केशव प्रसाद मौर्य, उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा, ये सारे बड़े चेहरे जो थे ये सब BJP कार्यालय पर मौजूद थे। और कहीं ना कहीं रणनीति तय करी गई कि आगे कैसे उत्तर प्रदेश के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी खुद को जनता के बीच ले जाए और विपक्ष का काट ढूंढे।
इसके अलावा अमित शाह भी आने वाली 2 दिसंबर को सहारनपुर आने वाले हैं और सहारनपुर में वो बूथ सम्मेलन करेंगे। बूथ सम्मेलन में कहीं ना कहीं वो कार्यकर्ताओं को कुछ गुण, कुछ बात, कुछ गुणा गणित बताते हुए नजर आएंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश का चुनाव है, सबको मालूम है कि उत्तर प्रदेश जीत लिया तो आने वाले दिनों में जो केंद्र में चुनाव होने वाला है उसमें भी काफी कुछ सहायता मिल जाएगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो राजनीति होती है वो कहीं ना कहीं ये सारा समीकरण सेट कर देती है कि आपको केंद्र के चुनाव के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। और उसी को देखते हुए ये रणनीतियां, ये गुणागणित भिड़ाया जा रहा है लगभग सभी राजनीतिक दलों की तरफ से कि कैसे इसको एक रोड मैप के जरिए कागजों में उतारना है और उसके बाद जनता के बीच जाकर वो सारा फॉर्मूला बताना है कि आखिर हमने 5 साल में, 7.5 साल में या पूर्ववर्ती सरकार जब हम थे कार्यकाल में तो हमने कैसे काम किया और कैसे बेहतर और काम आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश की जनता के लिए कर सकते हैं अगर हम सत्ता में आते हैं तो। ये तो बात हो गई BJP की। दूसरी तरफ अगर हम समाजवादी पार्टी की बात करें तो सपा भी लगातार ज्वाइनिंग, गठबंधन, इन पर फोकस कर रही है। वो ये जान रही कि पश्चिम हो गया या पूरब हो गया, अगर यहां पर हमने छोटे छोटे राजनीतिक दलों को अपने साथ ले लिया तो कहीं ना कहीं हमें बड़ा फायदा मिलने वाला है। और ओम प्रकाश राजभर, महान दल के संजय सिंह, ऐसे कई सारे जो नाम है वो समाजवादी पार्टी के साथ जब से आए हैं तब से कहीं ना कहीं सपा की जो ताकत है वो भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। और वो ताकत रथ यात्रा जो कि AkhileshYadav की विजय यात्रा के नाम से इस वक्त उत्तर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में घूम चुकी है, उसमें देखने को मिला, जहां पर बड़ी संख्या में जो कार्यकर्ता थे, जो नेता थे, वो AkhileshYadav से मिलने के लिए, उनको सुनने के लिए वहां पर आ रहे थे। और इसी कड़ी में कल से महोबा में और इसके अलावा ललितपुर में 2 तारीख को, 3 तारीख को झांसी में, अलग अलग जगहों पर ये जो विजय यात्रा AkhileshYadav की है वो निकलने वाली है। लेकिन AkhileshYadav जिस तरह से पूरब को, पश्चिम को सेट करने में लगे हुए थे, उसी का काट अब BJP ने भी निकाल लिया है और वो भी इन जगहों से जो बड़े बड़े नेता हैं उनको अपनी पार्टी में शामिल कराने में लग गई है। इसके अलावा हम बहुजन समाज पार्टी की बात करें, क्योंकि कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश में जो स्टेट की पार्टीज हैं वो हमेशा ही मजबूत रही हैं और बीते सालों में सत्ता में भी इन लोगों ने खुद को काबिज करवाया है। और उसी में से एक पार्टी है बहुजन समाज पार्टी, जिनका अपना बड़ा वोट बैंक है। मायावती मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की रह चुकी हैं और आज मुख्यमंत्री का सपना लेकर के एक बार फिर से वो जनता के बीच मीडिया के सामने आई थी और उन्होंने साफ तौर पर इस बात को कहा कि हम आने वाले चुनाव में किसी भी राजनीतिक दल से गठबंधन नहीं करने वाले, हम 403 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेंगे, हमें जनता का समर्थन है, हम 2007 वाला रिकॉर्ड एक बार फिर से दोहराने वाले हैं। लेकिन इस दौरान उन्होंने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ साथ कुछ मुद्दों पर भी चर्चा की। उन्होंने कहा कि आखिर सरकार पिछड़ी जाति का जनगणना क्यों नहीं करवाना चाहती, सरकार कानून व्यवस्था पर कुछ नहीं बोलना चाहती, कृषि कानून को लेकर उन्होंने पहले भी बोला था और यह भी कहा कि सदन में इसकी चर्चा नहीं हुई, सरकार चाहती क्या है, लोकतंत्र की हत्या करने में क्यों लगी हुई है। इस तरह के अलग अलग मुद्दे पर मायावती की तरफ से ट्वीट और प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, प्रेस रिलीज के जरिए लगातार भारतीय जनता पार्टी पर हमला बोलते हुए देखा गया है। और इसके अलावा हम बात कर रहे हैं Congress की, क्योंकि Congress जिस तरह से उत्तर प्रदेश में खुद को मजबूत करने में लगी हुई है, संगठन को मजबूत करने में लगी हुई है, लगातार Congress की तरफ से यह प्रयास है कि इस बार का ये जो चुनाव है, इस चुनाव में कुछ ऐसा किया जाए कि अपना जो हमारा हिस्ट्री था, हमारा जो इतिहास था, उस इतिहास को बदलते हुए Congress एक मजबूती के साथ उत्तर प्रदेश में आए। कई सारी घोषणाएं भी Congress की तरफ से की गई हैं। प्रियंका गांधी लगातार संगठन को मजबूत करने में, कार्यकर्ता लगातार जनता के बीच जा जाकर, कार्यकर्ता एक दूसरे को समझा करके ये करने में लगे हुए हैं कि कैसे जो 22 का चुनाव है उसे लड़ना है, कैसे जनता का वोट पाना है और कौन कौन सी वो प्रमुख समस्याएं हैं जिन समस्याओं को लेकर सड़क पर उतरना है आने वाले दिनों में। इसकी तैयारी में Congress लगातार लगी हुई है और उस पर काम भी कर रही है। लेकिन उत्तर प्रदेश का चुनाव कहीं ना कहीं बहुत मायने में बहुत इफेक्टिव रहता है अन्य प्रदेशों के चुनाव के लिए भी और केंद्र के चुनाव के लिए भी। 2007 में अगर हम देखें तो ये चुनाव कहीं ना कहीं मल्टी कॉर्नर था। मल्टी कॉर्नर इसलिए क्योंकि लगभग सभी राजनीतिक दल उस दौरान मजबूत थे और कहा जा रहा था कि ये जो चुनाव है ये लगभग सभी राजनीतिक दलों में बटा हुआ है। और उस दौरान 2007 में बहुजन समाज पार्टी मायावती मुख्यमंत्री के रूप में जीत कर आई थी। 2012 की अगर हम बात करें तो 12 में भी कहीं ना कहीं ये मल्टी कॉर्नर चुनाव हुआ था और वहां पर भी अलग अलग राजनीतिक दल जो उत्तर प्रदेश में हैं उन्होंने अपनी मजबूती दिखाई थी, लेकिन AkhileshYadav मुख्यमंत्री के तौर पर आए थे। लेकिन ये सारी चीजें बदल गई 2017 के चुनाव में। 17 का जब चुनाव हुआ तो कहीं ना कहीं देखा गया कि जिस तरह से सारे समीकरण ध्वस्त हो गए और BJP ने जिस तरह से प्रचंड जीत पाई, 325 सीटें वो जीत करके उत्तर प्रदेश में काबिज हुए, तो उससे साफ साबित हुआ कि जो बीता समीकरण था वो कहीं ना कहीं ध्वस्त हो गया। और इस बार का ये जो चुनाव है ये कहा जा रहा है कि ये बाइपोलर चुनाव हो सकता है, क्योंकि BJP एक तरफ खुद को मजबूत करने में लगी है, लगातार वो अपने संगठन को, अपने कार्यकर्ताओं को और क्षेत्र में अलग अलग जो हिस्से हैं वहां की जो छोटी छोटी पार्टियां हैं उनको अपने साथ लाने में लगी हुई है, तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी भी इसी गणित पे कहीं ना कहीं काम कर रही है। तो ये 2022 का जो चुनाव है ये उत्तर प्रदेश में ये राजनीतिक दल किस तरह से लड़ेंगे और कैसे अपनी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं, आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। उसके पहले एक रिपोर्ट देखिए, कुछ बयान सुनिए और उसके बाद इस चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर सियासी घमासान चरम पर पहुंच गया है। तमाम पार्टियों ने अपनी दावेदारी मजबूत करने के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं।
वहीं उत्तर प्रदेश की सत्ता पर दोबारा विराजमान होने के लिए BJP ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। इसके मद्देनजर BJP पूरे प्रदेश में 6 बड़ी यात्राएं निकालेगी और इन यात्राओं के जरिए पार्टी अवध, काशी, गोरखपुर, ब्रिज, पश्चिम यूपी और बुंदेलखंड क्षेत्र को कवर करेगी। BJP अपनी इस यात्रा के जरिए मौजूदा सरकार की ओर से चलाई गई योजनाओं के बारे में सबको जानकारी देने के साथ अपने कार्यकर्ताओं को इलेक्शन मोड में भी लाएगी। इस बैठक में सीएम योगी, BJP के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, दोनों उप मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री और विधानसभा चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान और BJP प्रदेश संगठन के महामंत्री सुनील बंसल समेत कई प्रमुख लोग शामिल हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ बहुजन समाज पार्टी चीफ मायावती ने Congress और BJP को निशाने पर लिया है। उन्होंने Congress पर मंडल कमीशन की रिपोर्ट लागू न करने का आरोप लगाया है। वहीं BJP सरकार पर मुसलमानों को टारगेट करने का आरोप लगाया। मायावती ने कहा कि Congress सरकार के समय मंडल कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद भी पार्टी ने इसे लागू नहीं किया, जिसे बीएसपी ने ही लागू करवाया था, जिसके बाद ओबीसी वर्ग के लोगों को भी आरक्षण की सुविधा मिली। अब केंद्र और राज्यों की जातिवाद सरकार नए नियम बनाकर इसे प्रभावहीन बनाने में लगी है। मिशन 2022 के लिए AkhileshYadav पूरा जोर लगा रहे हैं। उनका विजय रथ प्रदेश के कोने-कोने में जा रहा है। हाल ही में पूर्वांचल का दौरा करने के बाद अखिलेश अब बुंदेलखंड का दौरा करने जा रहे हैं, जहां AkhileshYadav 1 दिसंबर को हेलीकॉप्टर से बांदा में उतरेंगे। उसके बाद अपने विजय रथ पर सवार होकर महोबा आएंगे, जहां उनके द्वारा पुलिस लाइन स्थित मैदान में जनसभा को संबोधित कर विपक्षी पार्टियों पर निशाना साधेंगे। यूपी विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर BJP, समाजवादी पार्टी, Congress और बसपा सहित तमाम पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत लगा दी है। हालांकि सच्चाई यह भी है कि चुनाव में अंतिम समय में जनता अपना बहुमूल्य वोट किसे दे दे, यह कोई नहीं जानता है।
मुझे प्रसन्नता है कि संगठन ने जो अपनी कार्य योजना बनाई, बहुत व्यवस्थित रूप से इसको आगे बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। मुझे विश्वास है कि आप सभी लोग अभी से अपने अपने कार्य क्षेत्र में जाकर के इसकी व्यापक तैयारी करना, व्यापक कार्य योजना को आगे बढ़ाना और फिर सफलतापूर्वक उसको आगे बढ़ाने की कार्रवाई करना, क्योंकि जनता उतावली है भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धियों के साथ जुड़ता और हम उसको जोड़ सके, क्योंकि यह यात्रा जाति, वंश, परिवारवाद की दीवारों को तोड़ते हुए प्रदेश के अंदर विकास और राष्ट्रवाद की इस अलग को गांव-गांव और घर-घर तक पहुंचाने का एक अभियान होगा भारतीय जनता पार्टी का।
कि केंद्र में रही आज़ादी के बाद लंबे अरसे तक केंद्र में रही Congress की सरकार के समय में ही मंडल कमीशन की रिपोर्ट आने के बावजूद भी इस पार्टी की सरकार ने इसे लागू नहीं किया था, जिसे फिर बीएसपी ने ही अपने अथक प्रयासों से केंद्र में रही श्री बीपी सिंह की सरकार से लागू करवाया था। यूपी में वर्तमान में चल रही भाजपा सरकार में हमें धार्मिक अल्पसंख्यक समाज में से खासकर मुस्लिम समाज के लोग भी हर मामले में वह हर स्तर पर काफ़ी ज़्यादा दुखी नजर आते हैं। इस सरकार में अब इनकी तरक्की होनी भी लगभग बंद सी हो गई है।
तो इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ सभी मेहमान जो हैं वो जुड़ चुके हैं। केसी जैन हैं BJP से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसके अलावा प्रदीप सिंह जी Congress से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मीसम जैदी समाजवादी पार्टी से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और राजनीतिक विश्लेषक के रूप में अरविंद विद्रोही हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया आज की डिबेट में जुड़ने के लिए। सबसे पहले मैं मीसम जैदी आपके पास आना चाहूंगा। मीसम भाई, आप लोग रणनीति तय करते रह गए कि हमें पूर्वांचल स्ट्रांग करना है, पूर्वांचल स्ट्रांग करना है, और इधर BJP ने कई सारे बड़े नेताओं की आज ज्वाइनिंग करवा ली और अब वो आने वाले दिनों में चुनावी यात्रा भी निकालने वाली है जो कि पूर्वांचल के लिए ही निकलेगी। अब क्या करेंगे आप?
धन्यवाद <clears throat> Nitin ji. देखिए, ऐसा है, करना हमें कुछ नहीं करना, जो कुछ भी है वो जनता को करना है और हमारा मकसद वही है कि जो जनता का है, जो जनता की आवाज़ बने, जो जनता के कामों को पूरा करे, जो अधूरे रह गए उत्तर प्रदेश में 5 साल के अंदर जो भी सरकार ये नहीं कर पाई है उसको पूरा करना, गरीब मजलूमों की आवाज़ उठाना। हमको किसी पार्टी में अपना झंडा ऊंचा करके, बड़े बड़े नेताओं की अपने पार्टी में एंट्री कराकर, बड़ी बड़ी रैलियां निकालकर, बड़े बड़े जुलूस समारोह बना करके, और अपनी ताकत पैसे के बल पे और धन जनता के दिखावे के तौर पर जो ये की जा रही है, समाजवादी पार्टी इसकी घोर निंदा करती है और हम इस तरह का कोई भी कार्य नहीं करते हैं।
नहीं तो क्या कर दिया, ये लोग ज्वाइनिंग ही तो करवा रहे हैं।
देखिए, ज्वाइनिंग इनके पास धन बल है, ये किसी को भी तोड़ सकते हैं नितिन जी।
अच्छा, क्या पैसे के बल पे ज्वाइनिंग भी करवा रहे हैं क्या ये लोग?
हाँ जी, इनका ये हमेशा से, हाँ बिल्कुल पैसे के बल पे करा रहे हैं। इनके पास आकूत धन भरा हुआ है, जनता का माल 5 साल इन्होंने लूटा है तो वो कहाँ जाएगा? अब चुनाव के टाइम पर काम आएगा। और इनके पास लोकतंत्र जो बचा है चुनाव से ही तो बचा है।
अच्छा।
चुनाव का समय आता है तो उनको किसान याद आते हैं, चुनाव का समय आता है तो उन्हें गरीब मसलूम याद आते हैं। चुनाव से पहले क्यों नहीं याद आते हैं? चुनाव से पहले वही किसान आपके लिए परजीवी, आतंकजीवी, पाकिस्तानवादी और आपको अलगाववादी सब नजर आते हैं। और चुनाव आते आते आपको लगता है कि नहीं ये किसान है, अब आप उनकी बातें सुनने को तैयार हो जाते हैं। पेट्रोल के दाम आपने 5 साल जनता के ऊपर जो है सीने पर छाती पर मूंग दली, आपने इस कदर महंगाई बढ़ा दी कि प्रदेश की जनता में हाहाकार मचने लगा। और जब आपकी सरकार नहीं थी तो यही आपके मंत्री, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी जी सीना पीट रही थी, विधवा विलाप कर रही थी, हाय हाय महंगाई डांट खाई जा रही थी। अब वो महंगाई महंगाई नहीं है क्या? इन्होंने डॉलर मंगा करके दे दिया क्या?
नहीं तो अब ये जो पूर्वांचल में ये लोग अपनी चुनावी यात्रा निकालने वाले हैं और लगातार पूर्वांचल के कुछ बड़े नेताओं के संपर्क में भी हैं, कुछ की ज्वाइनिंग हो रखी है, तो ये सब तो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा देगा ना आप लोग का जो प्लान है।
बिल्कुल सही बात है नितिन जी, ये बड़े बड़े नेताओं के और बड़े बड़े उद्योगपतियों के संपर्क में तो हैं, ये बड़ी बड़ी उद्योगपतियों की पार्टी तो है। अडानी और अंबानी जैसे तो लोग इनका फायदा उठा रहे हैं नितिन जी। और ये बड़े बड़े पूंजीपतियों को ही पार्टी में शामिल करने का इनका काम है। और वोट तो आम आदमी डालता है, वोट तो आम जनता डालती है। वोट तो वो डालेगा कि जो 100 रुपए किलो टमाटर और 100 रुपए 200 रुपए किलो प्याज और 200 रुपए किलो कड़वा तेल खरीद रहा है। इनको कड़वे तेल से क्या मतलब? ये तो ऑलिव ऑयल इस्तेमाल करते हैं और वो भी इनका विदेश से आता है, तो पानी भी बाहर का पीते हैं। इनको क्या पता?
ठीक है, ठीक
इनको तो महंगाई इनका मुद्दा ही नहीं। अगर इनका महंगाई मुद्दा होता तो ये 5 सालों के अंदर जो अपने वादे करके आए थे अपने मैनिफेस्टो की बात ही ना करते, ये जो बात नहीं करते अपने मैनिफेस्टो की।
ठीक ठीक है। जैन साहब, ये आप लोग भाई पैसे के बल पे ज्वाइनिंग वाइनिंग क्यों करवा रहे हैं?
जी
ये मीसम जैदी हैं समाजवादी पार्टी से, इन्होंने कहा है।
जी, देखिए मीसम जी की मजबूरी है और जो उनकी पार्टी के मुखिया कहेंगे सब जी जाहिर सी बात, लेकिन पार्टी की नीतियों से होकर इस प्रकार से लगातार लोग भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम रहे हैं, ये पता चल रहा है कि जिस प्रकार से 2017 के इलेक्शन में दाम दाम दंड भेद सारी नीति बना करके अधिकारियों को पूर्व मुख्यमंत्री इस तरीके से धमकाते थे, मुझे राजनीति के बजाय कोई और काम नहीं आता है, अगर मैं चुनाव हार गया तो ठीक नहीं होगा।
हम्म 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 हम्म
तो जो लोग इस तरीके से धमकियां दे करके लोग सोच रहे थे कि चुनाव जीत जाएंगे, लेकिन 50 के अंदर सिमट गए।
हम्म
यदि ने एक अच्छी बात है कि देखिए, चुनाव जनता का है, जनता तय करती है क्या अच्छा है क्या गलत है। जनता ने इनको स्वीकारा और तब हम सत्ता में नहीं थे, सरकार में नहीं थे, हमारे पास काम गिनाने के लिए नहीं थे, लेकिन हम क्या कर सकते हैं ये हम जरूर जनता को बता रहे थे। उन चीजों को जनता बता रहे थे। 2021 का जो इलेक्शन है उत्तर प्रदेश का, इसमें हम जनता के बीच में अपनी उपलब्धियां गिनाने के लिए करबद्ध हैं और हमारी पूरी तैयारी है कि हमने जो काम किया उसको हमने जनता तक पहुंचाया है। आप देखिए, अभी ये गरीबों की बात कर रहे थे, पेट्रोल डीजल के दामों की बात कर रहे थे, किसानों की बात कर रहे थे, दरअसल विपक्ष इन सब चीजों को लेकर के लगातार आक्रामक था, हल्ला बोल कर रहा है। लेकिन उत्तर प्रदेश में 12 रुपए लीटर डीजल और 12 रुपए लीटर पेट्रोल के दाम एकाएक रातों रात दिए जाते हैं, तो इनकी बौखलाहट साफ समझ में आती है, क्योंकि इनके पास मुद्दा खत्म हो जाता है और विपक्ष पूरा, समाजवादी पार्टी ही क्यों, पूरा की पूरा विपक्ष ही मुद्दा विहीन हो जाता है। उसके बाद में बचता है किसानों का मुद्दा। देखिए, किसानों के लिए बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएं केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार लेकर के आई, उसमें चाहे 36,000 करोड़ रुपए की कर्ज माफी उत्तर प्रदेश के द्वारा हो या 6,000 रुपए हर एक व्यक्ति के अकाउंट के खाते में भेजे जा रहा है किसानों के खाते में, और भी तमाम सारी योजनाएं। लेकिन उसके बाद में भी विपक्ष कहीं ना कहीं हल्ला बोल कर रहा था कि नहीं किसान बिल वापस हो। अब किसान बिल भी वापस हो गया, पेट्रोल डीजल के दाम भी सस्ते हो गए और खाद्यान्न तेल वगैरह भी सारे सस्ते हो रहे हैं। तो ऐसे में कोई भी मुद्दा विपक्ष के पास बचता नहीं है।
अच्छा, ये नहीं, मुद्दा तो है भाई, मुद्दा है जैन साहब, मुद्दा तो है।
और रही बात महंगाई की, गरीबी की,
प्रियंका गांधी ने आज ट्वीट किया है, ट्वीट करके वो आपकी कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं उन्होंने, मुद्दा तो है।
जी जी देखिए, कानून व्यवस्था पे प्रियंका जी सवाल खड़ा कर रही हैं वो अलग बात है, लेकिन
में लगातार रेप की घटनाएं सामने आ रही है और कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, उसको देखते हुए जनता ने, अगर जनता कंपेरिजन करती है तो बिल्कुल समझ में आता है जिस प्रकार से मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद के गुर्गों से जनता कांपती थी, आज ये डर का माहौल उत्तर प्रदेश में नहीं है। 100 से ज्यादा जो दुर्दांत अपराधी मारे गए जिससे सवाल खड़ा करती है।
ब्रजेश सिंह और धनंजय सिंह से भी जनता कांप रही है।
अरे देखिए देखिए, मैं आपकी बात को सुनूंगा।
प्रवक्ता जी, महोदय जी, एक काम और कर दीजिए, जनता परेशान होगा, दो चार गुंडे और हैं, उनका नाम मैं बता रहा हूं, उनको भी बंद करा दीजिए, पूरा क्रेडिट ले जाइए।
देखिए, जो भी गुंडे हैं उनमें से कोई भी गुंडा बचने वाला नहीं है।
देखिए, क्रेडिट लेना हो तो पूरा लीजिए, क्रेडिट लेना हो जैन साहब तो पूरा लीजिए, आधा अधूरा मत लीजिए।
और आपने
मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद का बहुत अच्छा किया, बुलडोजर चला दिया, थोड़े से बुलडोजर
बचाने का बहुत प्रयास किया,
आपने बचाने का बहुत
भिजवा दीजिए पूर्वांचल में, उधर
अपनी सुन
प्रयास किया
ब्रजेश सिंह क्या और
लीजिए,
अपनी,
धनंजय सिंह क्या।
अरे सुन लीजिए, देखिए आप तो जो
अरे सुन लीजिए,
अरे हम आप ही के लिए,
गाड़ी पलटी
देखिए आप तो जो गाड़ी
आप ही के पक्ष में बोल रहे हैं, बहुत
उसकी भी
पलटी
अच्छा काम
जांच करवाने जा
उसकी भी जांच
किया आपने,
रहे हैं, तो आप गुंडों को प्रेशर दे रहे हैं।
करवाने जा रहे हैं, तो आप गुंडों को प्रेशर दे रहे हैं। और जो
बधाई हो कि आपने मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद जैसे लोगों पर कार्रवाई की। आप थोड़ा सा अपनी पार्टी पर ध्यान रखिए और धनंजय सिंह के ऊपर और ब्रजेश सिंह पर भी कार्रवाई कर लीजिए बस।
हाँ
मतलब आप अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बुलडोजर चला रहे हैं, दो बुलडोजर वहां भिजवा दीजिए।
देखिए देखिए सुन लीजिए, देखिए विकास दुबे की जो गाड़ी पलटी, आप कह रहे हैं उसकी जांच कराएंगे, हमारी सरकार आएगी, इससे क्या मैसेज जा रहा है।
हाँ, बहुत अच्छा किया आपने, बहुत। और जो देश से पैसा लेके भाग गए उनको भी बुला बुला के गाड़ियां पलटवा दीजिए।
इससे मैसेज तो यही आता है कि आप अपराधियों के साथ खड़े हैं, अपराधियों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। जिस व्यक्ति ने 7-7 8-8 पुलिसकर्मियों को मार दिया उसके आप पक्ष में खड़े हैं, तो अपराधी की कोई जाति नहीं होती है। आप लोग कहते हैं ये यादव को मार दिया, ये मुसलमान को मार दिया, इस पंडित को मार दिया, इस ठाकुर को मार दिया, दलितों पे आप अत्याचार करते हैं। तो देखिए, आपका काम है क्लासिफिकेशन करना, और क्लासिफिकेशन करना आपकी मजबूरी है, क्योंकि आपके पास कोई
ठाकुर, पंडित, यादव, मुसलमान का नाम आपने लिया, हमने नहीं लिया।
ठीक
हम तो कह रहे हैं कि दो
मुद्दा नहीं है, आपके
है जैन साहब,
गुंडे हैं।
पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए आपकी मजबूरी है अपराधियों का क्लासिफिकेशन किया करना।
जैन साहब आपने मेरी बात गौर नहीं करी। मेरी बात नितिन जी आपके prime TV से जनता देख रही है, हमने जात की बात नहीं की जैन साहब, हम आपका ध्यान ही उधर रहता है जात पात पर।
और नहीं, आपके मुखिया ने जात की बात की, आपकी नहीं, देखिए, हाँ
मैंने कहा दो गुंडे, मैंने कहा दो गुंडे, आपने गौर ही नहीं किया, आपने गौर ही नहीं किया। आपने कहा मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, मैंने कहा बहुत अच्छा काम किया, आप मेरी बात सुनिए और रिवाइंड करके आप घर में देख लीजिएगा।
हाँ,
मैंने कहा बहुत अच्छा काम किया, दो गुंडे और बचे हैं, एक ब्रजेश सिंह है, एक धनंजय सिंह है, जरा उन पर भी कार्रवाई।
<laughs>
हाँ और कोई बात थोड़ी है मान्यवर, अपनी शिकायत आपसे नहीं करूंगा किससे करूंगा साहब, आप ही गद्दी में विराजमान है, आपसे नहीं कहूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए कानून का उत्तर प्रदेश में, देखिए देखिए जैदी साहब, अरे जैदी साहब सुन लीजिए, अब आप सुन लीजिए ना।
कोतवाल साहब अगर आपसे शिकायत नहीं करूंगा तो किससे करूंगा? जी जी जी
आप अभी बात कर रहे थे गरीबों की, गरीबों से आप गुंडों पे आ गए, गुंडों से आप पर्सनल होकर के एक व्यक्ति पे आ गए।
जी। अरे मुख्तार अंसारी और ये अतीक अहमद का नाम आपने लिया, अरे साहब गुंडों का नाम आपने लिया।
यही उत्तर प्रदेश सरकार है। हाँ, यही उत्तर प्रदेश की सरकार है। अब सुन लीजिए ना, आप लगातार इंटरप्ट करेंगे तो बात नहीं आ पाएगी।
जी जी, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल आप बोलिए, मैं सुन रहा हूं।
और मुझे लगता है अगर हम लोग अपनी अपनी बारी पे बोलेंगे, बहुत अच्छी डिबेट नितिन जी कराते हैं, बहुत जनता
अरे मुझे लगा साहब मैं अपनी बात रख दूं कहीं भूल ना जाऊं।
प्लीज प्लीज एक एक करके बोलिए।
देखेगी।
जी
हाँ, वन बाय वन।
जी देखिए, ये भी एक सवाल खड़ा कर रहे थे, गरीबों का ध्यान नहीं था।
हाँ
अगर गरीबों का ध्यान नहीं होता तो भारत देश की 80 करोड़ आबादी को खाद्यान्न वितरण, निःशुल्क खाद्य वितरण पूरे एक वर्ष तक किया गया कोरोना काल में, और बाद में पूरे के पूरे सत्र में, पूरे के पूरे 4.5 साल में उत्तर प्रदेश की 15 करोड़ आबादी को जिस प्रकार से 2 रुपए किलो और 1 रुपए किलो में गेहूं और चावल उपलब्ध कराए गए, तो क्या गरीबों के लिए योजना नहीं है? 80 करोड़ लोगों को अगर हम खाद्यान्न उपलब्ध करा रहे हैं, कितने लोग बचते हैं? और जो लोग बचते हैं वो वास्तव में वो है गरीबी रेखा से ऊपर है, वो टैक्स पे कर रहे हैं उसमें से तमाम सारे लोग। तो 80 करोड़ लोगों को तो खाद्यान्न हम दे ही रहे हैं।
सही।
और उत्तर प्रदेश में आप देखिए कि जो बच्चे हैं, बच्चों के लिए स्वेटर से लेके मोजा से लेकर के शिक्षा तक पूरी मुफ्त है, किताबें तक दी जा रही है, राशन दिया जा रहा है, वजीफा दिया जा रहा है, और साथ ही साथ जो डेवलपमेंट की बात करते हैं, कोई काम नहीं किया।
ठीक है,
आप चाहे मेट्रो देख लें, हम 4 शहरों में मेट्रो शुरू कर रहे हैं, और चाहे आप 4 एक्सप्रेस देख लीजिए, और चाहे मेडिकल कॉलेज देख लीजिए, 30 से ज्यादा मेडिकल कॉलेज हमने किस क्षेत्र में काम नहीं किया।
ठीक है जैन साहब, ठीक है, ठीक है जैन साहब, मैं आता हूं, मैं आता हूं,
ये बात तो हम जनता के बीच में लेके जाएंगे।
मैं आता हूं, मैं आता हूं। हमारे साथ प्रदीप सिंह जी हैं Congress से। प्रदीप जी, BJP की तरफ से भी अब चुनावी यात्राएं शुरू हो रही हैं, घर घर वो जाएंगे, जिलों जिलों वो जाएंगे, इसके अलावा संगठन को मजबूत करने के लिए लगातार बैठकें चल रही हैं।
समाजवादी पार्टी की तरफ से भी चल रही है। क्या आपको भी लगता है कि उत्तर प्रदेश में ये जो लड़ाई है सिर्फ दो खेमों में बटी हुई है, समाजवादी पार्टी और BJP की तरफ से? क्योंकि आप लोगों की तरफ से सब कुछ साइलेंट तरीके से किया जा रहा है। क्या कोई ऐसा फॉर्मूला आप लोगों ने तैयार किया हुआ है कि अचानक से उसको लेकर के आएंगे और सबको धाराशायी कर देंगे? क्योंकि आप कह तो रहे हैं कि हम लड़ेंगे बड़ी मजबूती से, लेकिन कैसे लड़ेंगे कुछ पता नहीं चल रहा है।
नितिन, हम लड़ेंगे नहीं, हम 5 साल से इस अहंकारी सरकार से लड़ रहे हैं।
अच्छा।
हम किसानों के मुद्दों पर लड़ रहे हैं, हम युवाओं के मुद्दों पर लड़ रहे हैं, हम कानून व्यवस्था पर लड़ रहे हैं।
हम्म
और कोई राजनीतिक दल इन अहंकारी सरकार से लड़ता हुआ नजर आया है तो Congress पार्टी और हमारे नेता श्री प्रियंका गांधी जी, अजय कुमार जी, लल्लू जी।
हम्म हम्म
अभी मुख्यमंत्री जी ने अब आपके चैनल पर दिखा रहे थे, बता रहे थे कि जाके आप बताइए सरकार की खूबियां, सरकार ने क्या क्या किया।
हम्म
ये कार्यकर्ता जाएंगे और क्या बताएंगे इनसे, देश की प्रदेश की आवाम से बताएंगे। 70 लाख नौकरियां देने का वायदा इन्होंने किया था।
हम्म
5 लाख सरकारी नौकरी के बाद खाली 2 करोड़ युवा आज भी बेरोजगार हैं।
हम्म
और क्या, और यही नहीं, जितनी भी वांट इन्होंने निकाली है, चाहे नलकूप भर्ती घोटाला रहा हो, चाहे नर्सिंग भर्ती घोटाला रहा हो, चाहे शिक्षा भर्ती घोटाला रहा हो, चाहे फरवरी में यूपीसीएल पेपर लीक रहा हो, चाहे पुलिस का पेपर लीक रहा हो, 2018 में अधीनस्थ सेवा
हम्म।
नहीं, किसी प्रकार का कोई घोटाला नहीं हुआ।
चयन आयोग का पेपर लीक रहा हो, स्वास्थ्य विभाग के प्रोन्नत पेपर लीक रहा हो, नलकूप का पेपर लीक, सिपाही भर्ती पेपर लीक रहा हो, चाहे बीएड प्रवेश परीक्षा का पेपर लीक रहा हो।
घोटालों की सरकार तो Congress की सरकार हुआ करती थी।
और अभी अभी आप देखिए, लगातार आपके कार्यकाल में जितनी भी परीक्षाएं हुई, आप युवाओं के नौकरी और रोजगार देने की बात कर रहे थे, ये सारी की सारी परीक्षाएं भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई। क्या किसी को नौकरी मिली क्या? क्या ये बताने जाएंगे? क्या आप ये बताने जाएंगे कि आपने किसानों की फसल बीमा की बात की थी और 1300 करोड़ रुपए आपने व्यापारी मित्रों को बांट दिए, उसमें किसानों को कोई लाभ नहीं हुआ। क्या आपने कहा था कि आवारा पशुओं से आपको सुरक्षा देंगे? 700 करोड़ से ज्यादा अपने भारतीय जनता पार्टी के मित्रों को गाय संरक्षण में आपने दे दिया।
नहीं तो यही सब बताने के लिए तो जा रहे हैं ना वो चुनावी यात्रा में।
क्या इन पर चर्चा करें? ये सारी चीजें आप क्या बताने, ये सवाल हैं, इन सवालों को बताने जाएंगे क्या? क्या बताएंगे कि भ्रष्टाचार की आकंठ में डूबी हुई सरकार कैसे चल रही है? कानून व्यवस्था के नाम पर अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता तमाम बातें कर रहे थे। हम बार बार इससे पहले भी हमने एक बहस में आपके ही चैनल में कहा था कि आप ये देखिए, जिस सरकार में प्रदेश के मुखिया ने सरकार चलाने के पहले दूसरे सत्र में ही ये कहा हो कि एक ऐसा पाउडर बरामद हुआ जिससे विधानसभा ब्लास्ट कर जाती, आज तक उसकी विवेचना नहीं हुई, उसका अपराधी नहीं पकड़ा गया। क्या ये कानून व्यवस्था बताने जाएंगे? क्या ये कानून व्यवस्था बताने जाएंगे?
जैन साहब हंस रहे हैं।
क्या ये कानून व्यवस्था बताने जाएंगे कि अपने ऊपर लगे 10 आपराधिक मुकदमे गैंगस्टर सहित हम अपनी उसकी वापस लेने की सिफारिश करते हैं? क्या ये बताने जाएंगे?
प्रदीप जी, जैन साहब हंस क्यों रहे हैं?
क्या बताने जाएंगे? क्या बताने जाएंगे कि आधे दर्जन से ज्यादा अपराधी इनकी कैबिनेट में बैठते हैं जहां विकास और कानून व्यवस्था पे फैसले होते हैं? क्या ये बताने जाएंगे कि 312 में से 114 विधायक हमारे अपराधी हैं?
अरे आपके वहां तो सबसे ज्यादा अपराधी रहे,
क्या ये बताने जाएंगे? क्या ये बताने जाएंगे कि जब हमारे सांसद निकलते हैं,
Please one by one, one by one please, एक एक करके।
आपके सबसे बहुत तक जेल में गए।
देखिए, नहीं, यही अहंकार है आपका, यही अहंकार है आपका कि आप लगातार विपक्ष को बोलने नहीं देते, और आप अगर वो बोलते हैं, अगर वो सड़कों पर उतरते हैं तो पुलिस नहीं, आपके गुंडे उन पुलिस के भेस में लाठियों से के साथ वहां पर लैस होते हैं और उन पर लाठियां चलाते हैं।
घोटालों की तो Congress की रही। नहीं, घोटालों की सरकार तो आपकी रही रहा। मैं तो सुन रहा हूँ इतनी देर से आपको इतनी देर से सुन रहा हूँ। आपने अब तक क्या काम किया?
ये बताने जाएंगे क्या आप?
शाहजहां की सरकार है, आपने क्या काम किया?
क्या आप ये बताने जाएंगे कि आपकी सरकार में अपराधी जेलों के अंदर अपना बर्थडे बनाते हैं और वीडियो वायरल करते हैं?
आप भारतीय जनता पार्टी को बैठ के कोस रहे हैं केवल। आप कहते हैं किसानों के लिए काम नहीं किया।
क्या आप ये बताने जाएंगे जब सहारनपुर का एसएसपी लव कुमार कानून व्यवस्था की बात करते हैं तो राघव लगन पाल जी पूरी भीड़ के साथ उसके आवास को घेर लेते हैं, उसकी पत्नी और बच्चों को मारने का प्रयास करते हैं।
अरे हमने किसानों के लिए काम नहीं किया, आपने क्या काम किया? जो 12,000 किसान प्रतिवर्ष सुसाइड करता रहा, 12,000 किसान प्रतिवर्ष सुसाइड करता रहा।
गौ माता के पीछे खड़ी होकर वो अपने जान बचाने की बात करती हैं।
प्रदीप जी मालूम है आपको, आपकी Congress की सरकार का डाटा रहा है, किसी और का डाटा नहीं, सरकारी डाटा रहा है।
क्या यह बताने जाएंगे, क्या यह बताने जाएंगे कि आपने 14 दिनों के अंदर गड्ढे भरने की बात की थी, 14 दिन पहले तक आप शासनादेश जारी कर रहे थे, गड्ढे अब भर जाए, पूरे 5 साल आपने गड्ढे नहीं भरे।
12,000 किसान प्रतिवर्ष सुसाइड करता Congress की सरकार में। आपको, और आप कह रहे हैं काम नहीं किया, गरीबों के लिए काम नहीं किया।
क्या आप ये बताने जाएंगे कि नौजवानों और बच्चों को हमने स्मार्टफोन देने का वादा किया था, टेंडर अब 15 दिन पहले करा रहे हैं और इनको मिलेगा कब, ये बताने जाएंगे क्या?
कौन सी योजना थी जिसमें घोटाला किया Congress ने? कोयला घोटाला, खनन घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला, 2G स्पेक्ट्रम घोटाला, कौन से तक में आपने घोटाले किए?
क्या बताने जाएंगे? अब बताइए मुख्यमंत्री जी बताएं, इनके नेता बताएं, क्या ये बताने जाएंगे कि हमारे कार्यकाल में लक्ष्मीकांत वाजपेयी जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे और उनके नए अध्यक्ष के चुनाव में प्रभारी जब आते हैं तो लक्ष्मीकांत वाजपेयी को कार्यालय से मोटरसाइकिल से भागना पड़ता है।
जवाहरों सबूत तक की खरीद फरोख्त में आपने घोटाले। आप नहीं चाहते थे कि राफेल की खरीद हो, और जब राफेल आ गया, भारत देश में जब राफेल आ गया तो आपने कहा घोटाला हो गया, घोटाला हो गया,
क्या ये बताने जाएंगे कि उनको इसलिए भागना
प्लीज एक एक करके,
घोटाला हो गया,
जाता?
एक एक करके, प्लीज एक एक करके।
और सरकार आ गई, घोटाले आप खोल नहीं पाए।
देखिए जैन साहब शांत हो जाइए, शांत हो जाइए, धैर्य मत
जैन साहब प्लीज एक एक करके बोलिए आप लोग।
<laughs>
खोइए। देखिए आपके जमीन के, आपके पैरों तले जमीन खिसक चुकी है, धैर्य मत खोइए। अब सुनिए, लक्ष्मीकांत वाजपेयी को इसलिए भागना पड़ता है क्योंकि वो ब्राह्मण थे।
तभी राहुल गांधी जी यहाँ से वायनाड चले जाते हैं।
क्या इसलिए भागना पड़ता है?
वो पहले से तय कर लेते हैं कि हमें यहाँ से भागना है, उत्तर प्रदेश से हमें भागना है।
आज उत्तर प्रदेश के 1300 से ज्यादा थानों में एक ही बिरादरी के थाना अध्यक्ष बैठे हुए हैं, उनके पास कमान है।
राहुल गांधी जी पहले से तय कर लेते हैं।
क्या ये बताने जाएंगे उत्तर प्रदेश की आवाम को आप? क्या बताने जाएंगे आप? आपने किसानों को अपने पैरों तले रौंदा है, ये बताने जाएंगे?
ठीक है,
उनके अपराधियों को आप मंच देते हैं, ये बताने जाएंगे? क्या बताने जाएंगे?
ठीक है,
ये सारी बातें हैं और इन सवालों के साथ Congress पार्टी लगातार बनारस हो, गोरखपुर हो, चित्रकूट हो, हम लगातार इन मुद्दों के साथ सड़कों पर हैं और हमने युवाओं से वादा किया है, इस देश, इस प्रदेश की महिलाओं से वादा किया है, चाहे नौकरी हो चाहे राजनीतिक मंच हो, हम 40% से ज्यादा आरक्षण देने जा रहे हैं, रिजर्वेशन देने की बात करते हैं और हम देने जा रहे हैं।
ठीक है,
हम बात करते हैं नौजवानों की तो हम रोजगार देने की बात करते हैं, और आप क्या करते हैं?
ठीक है प्रदीप जी,
आप कहते हैं भारत माता की जय बोलो, थाने फूंक दो, भारत माता की जय बोलो, सुबोध सिंह को गोली मार दो, भारत माता की जय बोलो, एसएसपी आवाज घेर लो, उसके परिवार की हत्या करने का प्रयास करो और गौ माता के पीछे खड़ी होकर के वो अपनी जान बचाए।
हाँ, Congress के लोगों को इसमें भी पीड़ा है।
सहारनपुर, लव कुमार, एसएसपी लव कुमार, राघव लाखनपाल आपके सांसद घर में घुसते हैं और उनकी पत्नी और बच्चों को अपनी
भारत माता की जय मत बोलो, जय श्री राम मत बोलो, राम मंदिर का निर्माण ना हो, 370 नहीं हटनी चाहिए, हनुमान सेतु राम सेतु
ठीक है, प्लीज
जान
काल्पनिक है।
हो गया।
बचाने के लिए
ठीक है प्रदीप
बहुत पीड़ा है
गौ माता के पीछे खड़ा होना पड़ता है।
भाई आ गई, आपकी
Congress को।
और आप
बात आ गई।
वाह वाह वाह, क्या बात है।
जो कानून व्यवस्था की बात करता है सुबोध सिंह, इंस्पेक्टर सुबोध सिंह, उसको आप भारत माता की जय बोलकर गोली मारते हो, भारत
Congress पीड़ा है वंदे मातरम बोलने पे, भारत माता की जय बोलने
ठीक है प्रदीप जी, हो गया,
माता की जय बोलकर
पे पीड़ा है
प्लीज, हो गया,
आप उनके थाने
Congress को।
हो गया, हो गया, प्लीज।
भोगते हो, क्या यह बताने जाओगे?
मैं आता हूं नेक्स्ट राउंड में आता हूं, नेक्स्ट राउंड में आता हूं।
प्रदीप जी की पीड़ा नहीं है, ये पूरी Congress पार्टी की पीड़ा है।
जैन साहब, जैन साहब, जैन साहब, नेक्स्ट राउंड में आता हूं। हमारे साथ अरविंद विद्रोही जी हैं।
ये Congress पार्टी की पीड़ा है।
ठीक है जैन साहब, प्लीज, हो गया,
यह Congress पार्टी की पीड़ा है कि
माता की जय मत बोलो,
हो गया भाई, आ रहा हूं, नेक्स्ट राउंड में आ रहा हूं आप लोग के
भारत माता की जय
वंदे
पास।
बोलकर हम आपको थाने नहीं भोगने देंगे, भारत माता की जय बोलकर हम सुबोध सिंह की हत्या नहीं करने
मातरम बोलो, जय श्री राम मत बोलो। अरे Congress की सरकार नहीं है
ठीक है, नेक्स्ट राउंड में आ रहा हूं
देंगे और हम कतई नहीं करने
कि आप
आप लोग के पास।
देंगे।
मुकदमे लगा के जेल भेज देंगे।
प्रदीप भाई, अरविंद और जैन साहब, प्लीज।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार है।
ठीक है जैन साहब,
खुल के जय श्री राम, खुल के बोलिए
शर्म आनी चाहिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार को, शर्म आनी चाहिए कि आप एक वो लाल जो कानून व्यवस्था की चुस्ती और उस्तादी के साथ कानून व्यवस्था का पालन कर रहा था, उसे आप गोली मार देते हो।
खुल के बोलिए वंदे मातरम। कोई नहीं रोक सकता है, कोई नहीं रोक सकता है। किसी के माइक में औकात
आपकी गोली चलती तो विवेक
ठीक है,
नहीं है कि भारत
तिवारी
ठीक है, प्लीज, हो गया,
माता की
मारा जाता,
हो गया, हो गया,
जय बोलने पे रोक
आपकी गोली चलती तो मनीष
प्लीज
लगा पाए।
कुमार गुप्ता मारा जाता।
प्लीज प्लीज प्लीज, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं जैन साहब, मैं आ रहा हूं जैन साहब, जैन साहब, जैन साहब, प्लीज, मैं आ रहा हूं,
भारत माता की जय बोलने पे रोक लगा पाए, के अंदर औकात नहीं है।
क्या हुआ?
नेक्स्ट राउंड में आ रहा हूं।
क्या कह रहे?
अरविंद विद्रोही जी हमारे साथ मौजूद हैं, विश्लेषक के रूप में हैं। अरविंद जी, आवाज मिल रही है ना आपको मेरी?
जी हाँ मिले।
आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में इस वक्त क्या चल रहा है, क्योंकि चुनाव करीब है और लगातार जो राजनीतिक दल है वो गठबंधन में लगातार नेताओं को अपने साथ लाने में, ज्वाइनिंग करवाने में, इन सब में लगे हुए हैं। आपको क्या लगता है उत्तर प्रदेश की इस राजनीतिक परिदृश्य को देखकर कि ये चुनाव उत्तर प्रदेश का जो 22 का होने वाला है, क्या ये दो खेमों में बटा हुआ है, या फिर अगर इसको हम देखें तो जिस तरह से लगातार बसपा भी अब इसमें कहीं ना कहीं काफी प्रयास कर रही है, Congress भी लगातार लगी हुई है संगठन को मजबूत करने में, तो क्या मल्टी कॉर्नर ये चुनाव हो रहा है या फिर कुछ अलग सा इस वक्त हो रहा है जो आगे चल के कुछ बदल सकता है उत्तर प्रदेश की राजनीति को और उसके नतीजे को?
धन्यवाद नितिन जी।
जी।
आज अभी डिबेट में सारे लोगों की बात सुनी, मीसम जी की भी, और दरअसल आपको भी नितिन भाई कई बार मैंने डिबेट मना किया, करीब 3-4 महीने से मैं डिबेट्स में भाग नहीं ले रहा था।
जी।
उसका एक कारण था, मैं चुनाव की जो वस्तु स्थिति थी उसको समझ रहा था, सारे लोगों के बयान भी और जमीन स्थिति भी।
जी। जी।
कहीं से भी चुनाव उत्तर प्रदेश का जो आने वाला चुनाव है वो दो दलों के बीच में नहीं है।
अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी का अपना गठबंधन है, समाजवादी पार्टी अपना गठबंधन बना रही है, Congress का अपना संगठन भी और वो कुछ गठबंधन वो भी उसके अंडर प्रोसेस है, वो लेके चलेंगे। केवल मायावती ने भी डिक्लेयर किया है किसी के साथ नहीं रहेंगे।
अच्छा, ऐसा भी है।
मायावती ने कहा है कि किसी के साथ अकेले लड़ेंगे। तो अभी की स्थिति यह है कि चारों चुनाव लड़ रहे हैं और चारों दल मजबूत स्थिति में है।
हम्म हम्म
दो दल प्रमुख जिसमें मायावती जी और अखिलेश जी दोनों पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, इसलिए वो बहुत मजबूत स्थिति में, जातीय आधार भी उनके पास है और सैद्धांतिक आधार भी है।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी अपने आप में इस समय बड़ी पार्टी, केंद्र और राज्य में सरकार है, और Congress इस देश की पुरानी पार्टी है, और बड़े नेता हैं, वंशानुगत राजनीति पर ही सही, लेकिन प्रियंका गांधी एक बड़े नेहरू गांधी परिवार को प्रतिनिधित्व करती है। और उत्तर प्रदेश की 17 के बाद से आज तक की राजनीति अगर बात करें तो विपक्ष जो सोया हुआ था उसको जगाने का काम, विपक्ष के शून्य पड़ी राजनीति में तेजी लाने का, स्फूर्ति लाने का काम अगर किसी ने किया तो प्रियंका गांधी ने किया, सोनभद्र में जाकर के किसानों की समस्या करके।
हम्म हम्म। अच्छा।
उसके बाद भी 6 महीने बाद जब चारों तरफ से दबाव पड़ा तब अखिलेश जी भी सोशल मीडिया से लेकर के और अभी कुछ दिन से सड़क पर सक्रिय हुए।
हाँ।
ये स्थिति पहले नहीं रहती थी समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं की, तब तक जब तक मुलायम सिंह जी सक्रिय रहते थे।
हम्म
मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश की राजनीति में सशक्त विपक्ष की भूमिका निभा, उस भूमिका को निभाने का काम प्रियंका गांधी ने किया, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
लेकिन Congress के पास उतना मजबूत संगठन उत्तर प्रदेश में नहीं रहा जितना मुलायम सिंह यादव अखिलेश के लिए छोड़ के।
हम्म
अब ये जो कार्यकर्ता और जनता और मतदाताओं के बीच विपक्ष की भूमिका, इसकी लड़ाई चल रही है अभी कि प्रियंका गांधी के रूप में Congress के साथ मतदाता और कार्यकर्ता संगठित हुए कि नहीं, और मुलायम के साथ राजनीति के हुए लोग जो नाराज हुए समाजवादी तबीयत के और लोग, क्या AkhileshYadav जी उनको साधने में समर्थ होंगे? अभी तक नहीं दिखा है कि अखिलेश जी के साथ मुलायम सिंह के संघर्षों के वो साथी जो उनको छोड़ गए 17 के चुनाव के पहले और बाद में उनके साथ आए, उनके साथ जो लोग आ रहे हैं वो बहुजन समाज पार्टी के नाराज लोग, भाजपा के नाराज लोग और Congress और अन्य दलों के लोग आ रहे हैं।
हम्म
राजभर का बड़ा नाम लिया जा रहा है। राजभर जी तो हर दल, हर गठबंधन का प्रयास करके अभी अखिलेश जी के पास रुके हैं। बहुत समय है, क्या पता वो फिर कहीं चले जाएं।
हम्म हम्म
इसलिए गठबंधन, भाजपा गठबंधन, सपा का गठबंधन और Congress का गठबंधन और बसपा, इसकी बात मुझे समझ में आ रही है, लड़ाई होगी और कार्यकर्ताओं की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होगी सारे दलों की कि वो अपने अपने पार्टी के।
हम्म हम्म। लेकिन एक चीज है, एक चीज मैं कहना चाहूंगा अरविंद जी, मैं एक चीज कहना चाहूंगा, क्योंकि नेता भी देखता है कि जनता का क्या रुख है और जनता के रुख के अनुसार ही वो राजनीतिक दलों को चुनता है कि हमें किधर जाना है किधर नहीं जाना है। इस वक्त उत्तर प्रदेश में या तो समाजवादी पार्टी में नेता जा रहे हैं या फिर BJP में नेता जा रहे हैं, तो लग रहा है कि हवा इन्हीं दोनों के बीच है, क्या कुछ ऐसा?
नहीं नितिन जी जा तो रहे, देखिए भारतीय जनता पार्टी शुरू से, चूंकि इनका संगठन है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, वो रोज हमेशा रहता है, लेकिन Congress के लोग भी रहते हैं, समाजवादी पार्टी के लोग भी हमेशा रहते हैं, और बसपा का जो कैडर है बूथ स्तर पर वो भी बहुत दलित समाज में सक्रिय रहता है।
हम्म
तो सक्रिय तो रहते हैं, लेकिन नेता की नीति क्या है? जैसे Congress से बड़ी चूक हुई थी 2017 के पहले, 27 साल यूपी बिहार का नारा छोड़ करके यूपी के दो दोस्तों का पसंद है।
हम्म
ये जो कदम राजनीतिक Congress का हुआ था उसका Congress को नुकसान हुआ। 2017 के चुनाव में ही Congress को लाभ मिलता। अगर Congress का अभी जो स्टैंड है, लड़ेंगे दलों को साथ लेके प्रियंका गांधी को, वोट का परसेंटेज भी बढ़ेगा, लगे रहे। और जनता की बात अलग है, अगर जनता प्रमुख विपक्ष की भूमिका को जो प्रियंका गांधी ने भरा, उसको अगर जनता समझ करके प्रमुख विपक्षी दल Congress मान के वोट देगी तो अभूतपूर्व परिवर्तन होगा। किसी ने नहीं सोचा था कि मायावती जी पूर्ण बहुमत में आएंगी, किसी ने नहीं सोचा था कि अखिलेश जी आएंगे, और किसी ने नहीं सोचा था कि 300 से ज्यादा सीट पाकर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार बनेगी। तो उत्तर प्रदेश की जनता तबीयत से वोट देना और अपनी सरकार जब वो जिम्मेदारी को नहीं निभा पाती है तो उसको बुरी तरह हराना, दोनों एक साथ करती है। पिछले 3 चुनाव में हम लोग देख रहे हैं। तो अभी तो राजनीतिक कार्यकर्ताओं को अपने अपने दल के कार्यक्रम नीति को ले जाके जान। कोविड-19 के समय में भाजपा सरकार के खिलाफ दो प्रमुख विपक्षी दल हमारे साथ हैं, Congress और सपा। किसके कार्यकर्ताओं के खिलाफ सबसे ज्यादा मुकदमा हुआ, इसका जवाब भी तो हम लोग देखते हैं। कहां से समाजवादी पार्टी के लोग कि उनके खिलाफ भाजपा की सरकार ने मुकदमा नहीं किया, योगी आदित्यनाथ की सरकार ने मुकदमा Congress के लोगों के साथ हुआ। अगर जनता इस बात को समझ गई तो उत्तर प्रदेश राजनीति में भाजपा का जो विपक्षी वोट है, जो भाजपा सरकार के नीति से खिलाफ वोट है, वो Congress को जाना तय है। ये जिम्मेदारी Congress के लोगों को है कि वो आकर के समझावे। वो अगर ये कहेंगे कि भाजपा क्या समझाएंगी तो वो गलत है। वो अपनी उपलब्धि बतावें, क्योंकि कोविड-19 में उन्होंने अच्छा काम किया है। प्रियंका गांधी ने विपक्ष की भूमिका, और सपा क्या बताएगी कि हमने इनको शामिल कर लिया, हमने इनको शामिल कर लिया, हमने इनको शामिल कर लिया। तो संकट यही है कि कार्यकर्ता क्या करेंगे, नेता अपना अपना काम कर रहे हैं, चाहे भाजपा के हो, चाहे Congress के हो, चाहे सपा के हो, बसपा के हो। कार्यकर्ता जो सक्रिय होगा बूथ, जनता उसके साथ जुड़ जाएगी। नितिन जी।
ठीक है, धन्यवाद सर। जैन साहब, आप कुछ कह रहे थे?
जी जी, देखिए, अभी हमारे Congress के साथी जिस प्रकार से चीजों को गिना रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी ने कोई काम नहीं किया, और उसी में उन्होंने एक चीज और जोड़ी कि भारतीय जनता पार्टी के लोग जबरन जय श्री राम करवाते हैं और जबरन वंदे मातरम और भारत माता की जय
झूठ बोल रहे हैं आप, झूठ बोल रहे हैं आप। मैंने कहा भारत
नहीं, जबरन नहीं कहा था
कराते हैं।
माता की जय बोलकर
भाई।
तो ये जबरन भारत माता की जय का क्या मतलब है?
थाने फूंकने को हम अपराध मानते हैं और उसका विरोध करेंगे।
अगर कोई भी भारत देश का वासी है,
सुबोध सिंह को गोली मार देना, अगर आपके लिए गौरवान्वित होना है तो निश्चित तौर पर हम इसका विरोध करते हैं और Congress पार्टी इसका विरोध करेगी।
नहीं आपने जो कहा मैंने सुना, अब आप जवाब सुन लीजिए।
भारत माता की जय बोलकर थाने फूंकने नहीं देंगे। भारत माता की जय बोलकर सुबोध सिंह को गोली मारने नहीं देंगे।
अब आप ही बोलते रहेंगे, नितिन जी जवाब देने देंगे?
सुबोध सिंह कौन है पता है? सुबोध सिंह कौन है पता है?
नितिन जी, नितिन जी,
पता है सुबोध सिंह कौन है?
जी प्लीज प्रदीप
सुबोध सिंह
ये जवाब
जी
पाकिस्तानी नहीं,
सुनना नहीं चाहते,
सुन लीजिए जैन साहब क्या कह रहे हैं।
भारत मां का लाल और कानून व्यवस्था को ठीक करते
ये भाषण देते रहेंगे,
ठीक है प्रदीप
करते वो शहीद
ये जवाब नहीं
जी
हो गया और
सुनना चाहते।
सुन लीजिए
आप लोगों ने शहीद कर दिया उसको।
प्लीज, वन बाय वन। हाँ जैन साहब बोलिए।
देखिए, Congress को जनता ने नकार दिया है, सिरे से खारिज कर दिया है।
अरे कैसे कह सकते हैं, अभी अभी अरविंद जी कह रहे थे, कितना कुछ बताया उन्होंने Congress को लेकर, क्या आप कह रहे नकार दिया है।
Congress शुरू से जी नहीं सुन लीजिए, ठीक है। देखिए, Congress स्वयं में भ्रमित है कि उसको क्या करना है क्या नहीं करना है। अभी भी Congress डिसीजन नहीं ले पा रही है कि वास्तव में प्रदेश की जिम्मेदारी वो किसको सौंपे। उनको अपने ही कार्यकर्ताओं, अपने ही नेताओं पे भरोसा नहीं है, अपने आप पे Congress को भरोसा नहीं है।
आप क्या मुख्यमंत्री चेहरे की बात कर रहे हैं क्या?
और अभी जी
मुख्यमंत्री के चेहरे की बात कर रहे हैं क्या Congress
नहीं, देखिए राहुल गांधी जी सब जगह पे मंदिर मंदिर जा रहे हैं, वो जनेऊ दिखा रहे हैं कि मैं ब्राह्मण हूं, मैं हिंदू।
में?
और इनके कई सारे नेता किताब लिखते हैं और उसके समर्थन में कई सारे लोग उतर आते हैं जो हिंदुओं को आतंकवादी बताते हैं, हिंदू परंपरा को आतंकवादी बताते हैं। तो जो इस तरीके की दोहरी मानसिकता है, तो Congress कंफ्यूज तो है। और उसके बाद में राहुल गांधी जी ने उनका विरोध भी नहीं किया किताब लिखने वालों का, उनके समर्थन में मणिशंकर अय्यर और पता नहीं कौन कौन से और लोग भी उतर आए, वो और बढ़ चढ़ करके उसके आगे बातें कर रहे हैं। तो ये नहीं तय कर पा रहे हैं कि हम हिंदुत्व के समर्थन में हैं कि हिंदुत्व का विरोध कर रहे हैं। ये जिस प्रकार से पहले से अपने आप को सेकुलर बता करके केवल और केवल धर्म विशेष की, खास करके मुस्लिम तुष्टिकरण ये करते रहे, आज भी Congress उसी मुस्लिम तुष्टिकरण में लगी हुई है। अभी प्रदीप सिंह जी ने स्पष्ट रूप से कहा, ये प्रदीप सिंह जी नहीं कह रहे, ये पूरी Congress कह रही है कि वंदे मातरम नहीं कहेंगे, भारत माता की जय नहीं कहेंगे।
प्रदीप सिंह अभी भी कुछ कहना चाहते हैं। प्रदीप सिंह जी
क्यों नहीं कहेंगे भाई?
ठीक
अगर आप भारत देश के नागरिक हैं, देश से ऊपर तो कोई नहीं है, देश सर्वोपरि है, राष्ट्र सर्वोपरि है।
भारत माता की जय बोलकर सुबोध सिंह को गोली मारने नहीं देंगे, भारत माता की जय बोलकर थाने फूकने नहीं देंगे और इसका Congress पार्टी विरोध करेगी।
आप जय श्री राम ना कहें, आप जय श्री राम ना कहें कोई बात नहीं, लेकिन भारत माता की जय कहना पड़ेगा, वंदे मातरम कहना पड़ेगा आपको।
नहीं नहीं, आप अगर आप भारत माता की जय बोलकर भारत मां के लाल सुबोध सिंह को गोली मारेंगे और उनके अपराधियों का माल्यार्पण करेंगे तो Congress पार्टी इसका विरोध करेगी।
तब आप लगेगा कि आप भारत देश के प्रति आप राष्ट्रवादी हैं।
नहीं नहीं, हम नाथूराम गोडसेवादी नहीं हैं, हम राष्ट्रवादी हैं।
आपके कहने से राष्ट्रवादी नहीं हो जाएगा। आप वंदे मातरम का विरोध कर रहे हैं, आप राम सेतु का विरोध कर रहे हैं, आप जय श्री राम का विरोध करिए, पूरी Congress जय श्री राम का विरोध करे, भगवान राम का विरोध करे, ठीक है, उनको कभी ना कभी तो सद्बुद्धि आएगी।
आपके राष्ट्र का नायक नाथूराम गोडसे हो सकता है, लेकिन मेरा और इस देश का नायक गांधी है और गांधी ही रहेगा। नाथूराम गोडसे के अनुयायियों से हमें राष्ट्रीय भक्ति का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। हम गांधी को मानने वाले लोग हैं, गांधी की विचारधारा को मानने वाले लोग हैं।
राहुल गांधी जी को जैसे सद्बुद्धि आ गई, लेकिन बाकी कांग्रेसियों को अभी नहीं आई है, उनको भी सद्बुद्धि आ जाएगी।
हम उस हिंदुत्व की बात करते हैं, हम उस हिंदुत्व की बात करते हैं जिसके एक हाथ में गीता, दूसरे में भारत का संविधान होता है।
लेकिन भारत माता की जय कहने में क्या आपत्ति है आपको?
हम उस हिंदुत्व की बात नहीं करते जो राम कहने वाले
अरे आप भाषण दे रहे, सुनिए प्रदीप जी,
ठीक है, प्लीज
उस पुरोधा को, उस महात्मा को प्रणाम करते हुए गोली मार देते हैं।
प्रदीप जी सुन लीजिए, सुन लीजिए। आप पुरोधा पुरोधा जो आप बता रहे हैं, जो भारत माता की जय नहीं बोल सकता वो गद्दार है, जो वंदे मातरम नहीं बोल सकता वो गद्दार है, वो देश के प्रति गद्दार है, वो राष्ट्रवादी नहीं हो सकता है।
नाथूराम गोडसे के अनुयायियों से Congress पार्टी को या देश के किसी भी नागरिक को राष्ट्रभक्ति का प्रमाण पत्र नहीं चाहिए।
वो राष्ट्रवादी नहीं हो सकता है।
नहीं, आपके नेता नाथूराम गोडसे हो सकते हैं, आपके नेता माफी सावरकर हो सकते हैं, लेकिन इस देश के नेता महात्मा गांधी होंगे और उनकी विचारधारा पर ये देश चलता है और निश्चित तौर पर चलेगा।
कोई पुलिसकर्मी ये कहे, कोई पुलिस वाला ये कहे मैं वर्दी नहीं पहनूंगा, मैं वर्दी नहीं पहनूंगा, मैं तिरंगों को सैल्यूट नहीं मारूंगा, लेकिन मैं पुलिस की नौकरी करूंगा। कैसे करेगा पुलिस की नौकरी? पुलिस की नौकरी करनी है तो पुलिस की वर्दी पहननी पड़ेगी।
ठीक है, ठीक है जैन साहब, ठीक है,
नहीं, पुलिस की वर्दी पहन के तो आप गोली मार दोगे उनको, पुलिस की वर्दी पहनेंगे तो आप उन्हें गोली मारोगे, आप उनके थाने फूंक दोगे।
अगर आप राष्ट्रवादी हैं तो तिरंगे को सैल्यूट करना पड़ेगा, तिरंगे को सैल्यूट करना पड़ेगा आपको, राष्ट्रवादी है तो।
यही अराजकता है और इसी अराजकता का हम विरोध करते हैं।
राष्ट्रवादी थाने किसने फूके?
हम इसी
ठीक है, प्लीज, हो गया,
ये तो पूरी
अराजकता का हम विरोध
हो
दुनिया जानती है।
करते हैं।
गया, हम बाकी मेहमानों से भी बात करेंगे।
हम निश्चित तौर पर ऐसी सरकार
जैन साहब
पालघर में जिस
जिसके कारिंदे भारत माता की जय बोलते हुए थाने फूंकते हो, इंस्पेक्टर सुबोध सिंह को गोली मारते हो, हम इसका विरोध करते हो और Congress पार्टी इसका विरोध करती रहेगी।
प्रकार से दो संतों की हत्या Congress ने करवाई, पालघर में जिस प्रकार से Congress ने दो संतों की हत्या करवाई, इससे स्पष्ट हो गया कि Congress की
ठीक है, ठीक है जैन साहब, ठीक है,
नहीं,
सोच क्या है। ये
ठीक है,
स्पष्ट हो गया
संतों की हत्यारी
please please
कि हम थाने फूंकने नहीं
सरकार है,
please please please
देंगे, स्पष्ट हो गया कि हम सुबोध सिंह
संतों की हत्यारी
please please please, समय कम है,
को गोली मारने नहीं देंगे,
पार्टी है ये Congress.
समय कम है आज।
स्पष्ट हो गया कि हम लव कुमार के घर में
Congress संतों की हत्यारी पार्टी
ठीक है,
आपको भारत
है।
ठीक है प्रदीप भाई, जैन साहब, जैन साहब, प्रदीप भाई प्लीज, प्रदीप सर, ठीक है, ठीक है, बीसम जैदी कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
माता की जय बोलते हुए घर में घुसने नहीं देंगे, उनके परिवार की हत्या करने नहीं देंगे।
हाँ नितिन जी, हमारे जो अरविंद जी हैं वो उनका सम्मान है, वो सीनियर हैं, राजनीतिक विशेषज्ञ हैं, उनका मैं सम्मान करता हूं, मगर मैं उनकी इस बात से सहमत नहीं हूं जो उन्होंने अभी एक बात कही कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी खामोश रहे, बैठे रहे और सोनिया गांधी जी के आने के बाद से सक्रिय हुए और उतना मजबूत संगठन नहीं है। इस बात से मैं सहमत नहीं हूं, क्योंकि लगातार राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और हम लोग जो है वो लगातार संघर्ष करते आ रहे हैं। वो एक अलग की बात है कि मीडिया जो है वो 90% बिका हुआ है और वो फोकस नहीं करता और वो बताता नहीं।
अरे
आप जैसे पत्रकार बहुत कम है, आप जैसे मीडिया बहुत कम है जो दिखाती है।
हाँ, अरे आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने चैनल पे कहा था भारतीय जनता पार्टी की वैक्सीन है ये, वैक्सीन भारतीय जनता पार्टी की वैक्सीन है।
मैं अरविंद जी से एक बात कहना चाहता हूं। अभी इको गार्डन में 2 दिन पहले एक बहुत बड़ा सम्मेलन हुआ, मुझे लगता है कि आपने भी कवरेज किया नितिन जी, आप वहां गए थे।
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा था कि ये वैक्सीन भारतीय जनता पार्टी की वैक्सीन है, समाजवादी पार्टी के लोग सब वैक्सीन लगवाएंगे तब उनकी सरकार आ जाएगी।
राइस मिलर्स ने बहुत बड़ा एजिटेशन सरकार के विरोध में किया। जैन साहब मेरी बात सुनिए, आप बीच में बोलने लगते हैं, पहले सुन तो लीजिए।
नहीं नहीं, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा था, नहीं कहा था?
राइस मिलर्स ने, अरे आप सुनिए मेरी बात को, राइस मिलर्स ने विरोध प्रदर्शन दर्ज किया सरकार के खिलाफ में 2 दिन पहले इको गार्डन में।
कहा था नहीं कहा था? इसका जवाब दे दीजिए आप इसका जवाब दे दीजिए ना। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने क्या कहा था कि ये वैक्सीन भारतीय जनता पार्टी की वैक्सीन है।
आपको जानकारी है? नहीं होगी, क्योंकि मीडिया वो बिकाऊ नहीं दिखाएगी। और अरविंद जी को भी इस बात की जानकारी नहीं होगी कि 2 दिन पहले उत्तर प्रदेश से राइस एसोसिएशन में जमा हुआ था और सरकार के विरोध में आवाज उठाई थी।
कोरोना काल में जनता को भ्रमित किया, माफी मांगनी चाहिए आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष को।
अगर अगर अगर
अब जिन्ना का जिन्न याद आता है, क्योंकि चर्चा नहीं कर सकते वो विकास पे।
कुछ इज्जतदार और कुछ इस तरह के पत्रकार जिनसे पत्रकारिता जिंदा है, अगर वो जिंदा ना होते तो आपके मंत्री का बेटा किसानों पर गाड़ी चढ़ाकर चला जाता और कोई रोने गाने वाला ना होता और पता भी ना लगता।
ये देखिए पत्रकारों को गद्दार कह रहे हो,
मगर अभी भी हमारे देश
देखिए
मतलब बिश्नोई जी ने आपको आईना दिखा दिया तो गद्दार हो गए,
में सच्चाई बची हुई है। और दूसरी बात,
मैं यहाँ पे रोकना चाहूंगा, मैं यहाँ पर रोकना चाहूंगा क्योंकि अरविंद जी ने साफ तौर पर इस बात को कहा कि वो एक लंबे समय से इस पूरे मामले की, उस पूरे गणित की स्टडी करने में लगे हुए थे और उसके बाद ही उन्होंने अपना जो
क्या बात है।
मैं अरविंद जी की किसी बात का मैं नकार नहीं रहा हूं।
विश्लेषण है वो सामने पेश किया।
मैं कह रहा हूं अरविंद जी भी मेरे वही चीज देखेंगे जो आपके द्वारा दिखाया जाएगा, क्योंकि हम हमारे, क्योंकि
अरे आप घसीट के मुझे क्यों बीच में ला रहे हो
केवल बुद्धिमान आप है, बाकी किसी की स्वयं की बुद्धि नहीं है।
मीडिया जब इस चीज को दिखाएगी नहीं तो आपको कैसे पता? देखिए अरविंद जी, ऐसा है, आप बुद्धि सारी आपके पास है।
जितना का जिक्र तभी आपको याद आता है।
अरविंद जी, हम लोगों का हर महीने मासिक बैठक होती है, हमारे सारे नगर के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, महामंत्री, सारे कार्यकर्ता जमा होते हैं और हम विरोध करने सड़क पर संसद से लेके सड़क तक जाते हैं।
और मासिक बैठक में तय क्या होता है, तय क्या करते हैं आप मासिक बैठक में कि ये वैक्सीन भारतीय जनता पार्टी की वैक्सीन है, ये बताएंगे?
मगर वो आपके जो मीडिया जिन्हें आपने आपके उद्योगपति दोस्तों ने खरीद लिया है, जिसकी वजह से जनता की आवाज आज राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को, AkhileshYadav जी को रोड पर निकल के, और ये चुनावी जनसभा नहीं है, ये जा जा के उन गरीब लोगों को बताना है जिनको आपकी इस
नहीं नहीं, मीडिया ने क्या, अरे वो तो इंटरव्यू में गए, एक टीवी चैनल के इंटरव्यू में कहा अखिलेश जी ने, आपके अखिलेश जी ने इंटरव्यू में कहा, मीडिया के इंटरव्यू में कहा, मीडिया ने कुछ और नहीं दिखाया,
ठीक है
बिकी हुई मीडिया ने नहीं बताया।
उन्होंने खुद कहा
ठीक है ठीक है, समय कम है,
आप दूसरी
ये वैक्सीन
समय कम है,
बात, मैं केसी जैन
भारतीय
हाँ जल्दी से जल्दी
साहब का वो
जनता पार्टी की वैक्सीन
से,
जवाब देना चाह रहा
है,
हाँ जल्दी
हूं, पहले मेरी बात सुन
हम लोग
से जल्दी से
लीजिए।
नहीं लगवाएंगे,
जल्दी से
आपने एक बात कहा कि जो खाद्यान्न बांटा जा रहा है, जो फ्री राशन आप बांटा जा रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि यहां पर हिटलर के बारे में सब जानते होंगे और सब उससे परिचित होंगे।
समाजवादी पार्टी के लोग नहीं लगवाएंगे, जब हमारी सरकार आएगी तब हम लगवाएंगे, कहा था नहीं कहा था?
एक बार हिटलर ने भी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में गया और अपने पार्टी के नेताओं के सामने एक मुर्गा लेके गया और उस मुर्गे के उसने सारे पर नोच नोच के सड़क उसको वहीं फेंक दिए जमीन के ऊपर, और मुर्गा चिल्लाता रहा, तड़पता रहा, फड़फड़ाता रहा और
अरे आप ये बताइए, अरे जैदी साहब आप ये बताइए, ये वैक्सीन भारतीय जनता पार्टी की वैक्सीन थी?
जल्दी जल्दी,
हिटलर ने उसको जमीन पर फेंक दिया। और फेंक देने के बाद जब वो दयनीय स्थिति में किनारे पड़ा था तो उसने अपनी जेब में दाने निकालकर, कुछ दाने निकाल के उस मुर्गे के आगे डाले और वो मुर्गा दौड़ता हुआ खाने दौड़ा।
अरे ये वैक्सीन किस पार्टी की थी?
और यही वही विकास है हिटलर वाला कि
आपको
ठीक है
जब जनता के आपने
वैक्सीनेशन कराया नहीं
ठीक है ठीक है
कपड़े फाड़ डाले, रोटी निवाला मुंह से छीन लिया।
अरे वैक्सीनेशन कराया नहीं कराया आपने?
हमारे प्रदेश की और हिंदुस्तान की जनता खुद गद्दार है, जितना आप खाना देते हो
ठीक है ठीक है, please
ये
उतना बांट
please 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 please
Bharatiya Janata पार्टी की
देती है।
please please please.
Vaccine का
आपने जो
Arvind Vidrohi ji,
vaccination आपने कराया नहीं कराया?
बांटा है उतना वो बांट देती है, लोगों को दे देती है, और वही काम आप कर रहे हैं।
ठीक है, अरविंद अरविंद जी अरविंद जी अरविंद जी प्लीज, हो गया मीसम भाई। अरविंद जी 30 सेकंड हमारे पास सिर्फ है, अपनी बात पूरी कीजिए।
पहली बात तो 2017 के बाद प्रियंका गांधी जी सोनभद्र ने गई, तब तक AkhileshYadav जी शांत थे। सोशल मीडिया आपके हाथ में, ट्विटर अकाउंट आपका है, समाजवादी बुलेटिन आपका है, प्रियंका आपका है। प्रियंका गांधी के सोनभद्र आने के पहले अगर AkhileshYadav विपक्ष की भूमिका में सक्रिय हो तो मुझे सूचित करेंगे। दूसरी बात, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया से बड़ा समाजवादी नेता कोई नहीं हुआ है। उनका संगठन और सत्ता का सिद्धांत पढ़ लीजिए। आगरा अधिवेशन में मुलायम सिंह यादव ने जो कहा 1992 में, उसको पढ़ लीजिए और समय निकाल करके मुलायम सिंह यादव या राजेंद्र चौधरी जी अपने मुख्य प्रवक्ता से मिल लीजिएगा, वो बताएंगे कि मुख्य विपक्ष की भूमिका क्या होती है। चूके हैं अखिलेश जी उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार से, वो तब लड़ना शुरू किए जब प्रियंका गांधी ने शुरुआत कर दी। ये चूक है और चूक को आज अखिलेश जी जो कहते हैं कि भाजपा और एक के दो पहलू है, डॉक्टर लोहिया ने कहा था कि देश में व्याप्त बुराइयों की जननी Congress और डॉक्टर या गैर Congress का नारा समाजवादी आंदोलन ने दिया था। आपको जवाब देना पड़ेगा, समाजवादी पार्टी ने Congress से गठबंधन क्यों?
ठीक है सर, ठीक है, समय कम है हमारे पास।
राजनीतिक विचलन आपको खा जाता है तो आप मीडिया पर दोष दे रहे हैं। सबसे बड़ा पत्रकारों में कोई नाम था तो गांधी का था, जयप्रकाश का था, लोहिया का था, भगत सिंह का था, सुभाष बाबू का था। पत्रकार आप समझते किसको हैं? रामगोपाल जी की किताब क्या आपने पढ़ी है? मधुर लिमये को आपने पढ़ा है? पढ़िए पहले। अखबार, खबर और विश्लेषण अलग होता है, वो मिला करके मीडिया जगत बनता है। टीआरपी के खेल ही मीडिया नहीं होता है।
ठीक है, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस मुद्दे पर अपना अपना पक्ष रखने के लिए।
धन्यवाद।
तो साथियों, उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव करीब है और लगभग सभी राजनीतिक दल जो हैं वो अपनी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं। बयानबाजियां, संगठन को मजबूत करना, नेताओं को जोड़ना, ये सब लगभग चल रहा है। लेकिन हमारे और आपके बीच में कोविड का जो तीसरा वेरिएंट है वो भी आ चुका है। तो आप अपना भी ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, चेहरे पर मास्क लगाइए और लगातार अपने हाथ को धोते रहिए, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करिए, ताकि इस कोविड के तीसरे वेरिएंट से हम लड़ सके और आने वाले चुनाव में अपने मुद्दे पर वोट दे करके अपनी सरकार बनाए जो आपके लिए काम करे। आज की डिबेट में इतना ही। हमें दीजिए अनुमति, नमस्कार।